हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Amroha classes में। प्यारे बच्चों, आज हम बात करने वाले हैं UP triple S C BDO भर्ती 2018 के बारे में, ठीक है, जिसमें पद आए थे आपके उन्नीस सौ तिरपन। तो ये वैकेंसी कब आई थी? 2018 में वैकेंसी आई थी। और अब क्या चल रहा है? 2022 चल रहा है। मतलब कितना टाइम इस भर्ती को हो चुका है? चार साल इस भर्ती को हो चुके हैं। और बच्चे किसका इंतजार कर रहे हैं अभी? बच्चे इंतजार कर रहे हैं एग्जाम डेट का, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता है, जब ये भर्ती 2018 में आई थी, फिर इसके बाद क्या हुआ, इसका एग्ज़ाम हुआ था। और एग्ज़ाम के बाद आप सभी बच्चों को पता है इसका क्या हुआ था, इसका फाइनल रिजल्ट आ गया था, जिसमें आपको कट ऑफ के बारे में सब कुछ पता है और सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। और ये भी बताऊंगा अब जो एग्ज़ाम होगा इसकी कट ऑफ कितनी रह सकती है, ठीक है। तो फाइनल रिजल्ट आ गया था, इसमें उन्नीस सौ तिरपन बच्चों को सेलेक्ट कर लिया गया था, ठीक है। इसमें कुछ बच्चों के रिश्ते विश्ते भी हो गए थे, सब कुछ आपको पता है, आपके आस पड़ोस से जो लगा होगा सब कुछ आपको पता होगा, ठीक है। तो उन्नीस सौ तिरपन बच्चे सेलेक्ट हो गए थे। कुछ बच्चे जो सेलेक्ट नहीं हुए थे अच्छी तैयारी के बाद भी, उन्हें ऐसा लगा कि यार हमारे नंबर भी अच्छे थे बट हमारा सिलेक्शन नहीं हो पाया, तो उनको पता चला कि इसमें धांधली हुई है, ठीक है। तो बच्चे कोर्ट जाते हैं, कोर्ट जब इसकी जांच होती है तो पता चलता है कि इस भर्ती में, इस भर्ती में सत्तर परसेंट धांधली थी। मतलब आप लगा सकते हैं कितने पद थे, उन्नीस सौ तिरपन पद थे और इसमें सत्तर परसेंट धांधली, मतलब तेरह सौ से चौदह सौ पद तो आपके धांधली से ही भरे गए थे, ठीक है। तो इसलिए फिर कोर्ट ने क्या किया, इस भर्ती को कैंसिल कर दिया था। बट फिर सुप्रीम कोर्ट में गया ये केस, तो सुप्रीम कोर्ट का अभी जैसे कि आपको पता है दो से तीन दिन पहले ही फाइनल डिसीजन आ गया है कि इस भर्ती को बिल्कुल कैंसिल किया जाता है, कोई सुनवाई नहीं होगी, ठीक है। अब आप इसका री एग्जाम कराइए, ठीक है। तो अब बात चल रही है री exam kab hoga. उससे पहले हम बात कर लेते हैं इसके नए पैटर्न पर, ठीक है। नया पैटर्न क्या रहने वाला है परीक्षा का, और परीक्षा को लेकर आयोग की कितनी तैयारी है आपके एग्जाम कराने के लिए, और आपका चयन होना अब आसान क्यों है, आपका चयनित होना आसान क्यों है, अब सब कुछ आपको डिटेल में बता, बताने वाला हूँ। और बच्चे रीजनिंग से परेशान रहते हैं, ठीक है। सर रीजनिंग कैसे करें, रीजनिंग में हमारे पिछली बार नंबर नहीं बने थे, क्योंकि वही बच्चे एग्जाम देंगे जो दो हज़ार अठारह में दिए थे। ऐसा तो है नहीं कोई भी इसमें नया बच्चा एग्जाम देने वाला है, कोई नया बच्चा एग्जाम नहीं देने वाला, जो बच्चे दो हज़ार अठारह में फॉर्म भरे थे वही इसका एग्जाम देने वाले हैं, ठीक है। तो अब एक एक करके सबको बहुत अच्छे समझ लेते हैं, एक एक पॉइंट आपका क्लियर करने वाला हूँ, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना, ठीक है। सबसे पहले बात करेंगे हम इसके नए पैटर्न पर, ठीक है। नए पैटर्न पर हम बात करने वाले हैं। तो नया पैटर्न क्या है, ऐसा नहीं है ना, आपको पता है इसका पैटर्न क्या है। इसमें आने वाली है आपकी रीजनिंग, रीजनिंग हिंदी, रीजनिंग हिंदी और जीएस, ठीक है, जी के जीएस। इसमें आने वाली हैं तीन सब्जेक्ट आपके आने वाले हैं। कितने कितने क्वेश्चन आते हैं? पचास क्वेश्चन इसके होते हैं, पचास क्वेश्चन इसके होते हैं और पचास क्वेश्चन इसके होते हैं, ठीक है। आपको ये सब कुछ पता है। आपको ये भी पता होगा पिछली बार जो एग्जाम हुआ था उसमें रीजनिंग बहुत टफ I थी, बच्चों को बहुत ज़्यादा परेशान किया रहा था, डिसीजन मेकिंग के ज़्यादा क्वेश्चन आए थे, कथन पूर्वधारणा और इतने लेंथी लेंथी क्वेश्चन, और टाइम कम पड़ गया था बच्चों को। वैसे तो कर सकते थे अगर उनको बैठा कर अगर उनको टाइम ज़्यादा दिया जाए तो, बट जब टाइम देखते हैं तो हमें वो क्वेश्चन को सोल्व नहीं कर पाते, इसलिए बहुत बच्चे इस वजह से भी फेल हो गए थे। तो आपको कैसे करना है सब कुछ आपको बताने वाला हूँ। अब पैटर्न में क्या चेंज होने वाला है, जैसे कि आप बच्चों ने, अगर किसी बच्चे ने एग्जाम दिया है यूपी फॉरेस्ट गार्ड का, अभी इक्कीस तारीख को एग्जाम हुआ है, ठीक है, किसी बच्चे ने वो एग्जाम दिया है तो आपने देखा होगा, अगर किसी बच्चे ने दो हज़ार अठारह वाला, दो हज़ार अठारह में इसके एक एग्जाम हुआ था फॉरेस्ट गार्ड का, अगर वो एग्जाम दिया है और जो दो हज़ार बाईस में एग्जाम हुआ है ये एग्जाम दिया है, तो आपने देखा था दो हज़ार अठारह का बहुत अच्छा पेपर आया था, ठीक ठाक पेपर आया था, ठीक है। आप देखना अगर आपके पास प्रैक्टिस आईडी मिल जाए तो दो हज़ार अठारह का आप देखेंगे बहुत अच्छा पेपर आया था, और आप दो हज़ार बाईस वाला देखेंगे जो हुआ था इक्कीस तारीख को, तो बिल्कुल मतलब बिल्कुल ही आसान पेपर था, इसमें कुछ भी नहीं था, बहुत ज़्यादा आसान था। जो बच्चों ने सोचा था कि कथन पूर्वधारणा रीजनिंग में आएगा या जैसे पहले आया था, कुछ भी नहीं था ऐसा, ठीक है। तो आप ये सोचकर ना चलें, आप ये बिल्कुल ना सोचें कि रीजनिंग जैसे आई थी पहले वैसी ही आने वाली है, क्योंकि आपको पता है जिस कंपनी ने आपका पहले एग्जाम कराया था वो कंपनी बैन हो चुकी है, ठीक है। उस कंपनी का मैं नाम लेना नहीं चाहूँगा, वो कंपनी क्या बैन हो चुकी है। अब आपका एग्जाम जो कराएगी दूसरी कंपनी कराएगी, और दूसरी कंपनी जो कराएगी उसका भी अभी मैं आपको क्लियर नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। दो कंपनियों में थोड़ा सा डिस्कशन अभी चल रहा है। तो जो कंपनी आपको एग्जाम कराने वाली है तो उसमें क्योंकि हर कंपनी का एक पैटर्न होता है, वो कि मुझे अवधारणा के ऐसे क्वेश्चन रखने हैं, मुझे इसमें से इतने क्वेश्चन रखने हैं, मुझे हिंदी में ये टॉपिक नहीं रखना, ये टॉपिक रखना है, ठीक है। तो उस तरीके से ही आपका एग्जाम रहने वाला है। तो आप रीजनिंग से इतना ना डरें, मैं ये नहीं कह रहा तैयारी नहीं करें, रीजनिंग की बहुत अच्छे से तैयारी करें, उस लेवल की तैयारी करें आप, बट इजी क्वेश्चन को मत छोड़ देना कभी उसके चक्कर में। जो क्वेश्चन आसान है कभी उनको ना पढ़ो, बस डिसीजन मेकिंग ही पढ़ते रह जाओ और जाके वो क्वेश्चन भी ना बने तुमसे, प्रैक्टिस ही ना करो, ठीक है। तो बहुत अच्छे से रीजनिंग तैयार आपको करनी है, क्लियर है। तो पैटर्न में कुछ चेंज नहीं है, बस कंपनी चेंज हुई है। तो जहाँ तक मुझे लगता है हिंदी तो लगभग आपकी सेम ही रहने वाली है, ठीक है। और आप फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम देख लेना, इसकी तरह ही हिंदी आपकी रहने वाली है। और पहले देखेंगे तो हिंदी तो आसानी आती है इसमें, ठीक है। तो हिंदी में कोशिश करनी है आपको, पैंतालीस से नीचे तो आपको जाना नहीं है। सब कुछ बताऊंगा कट ऑफ कितनी रहने वाली है, क्लियर है। तो आप परेशान बिल्कुल ना, बहुत अच्छे से अपनी तैयारी करें। रीजनिंग आप मान के चल सकते हैं पहले की तरह, क्योंकि तैयारी तो हमें अच्छी ही करनी होती है। अब पेपर इजी आ जाओ तो कोई दिक्कत नहीं है, बट इजी को भी छोड़ना नहीं है हमें। कभी आप इजी क्वेश्चन को छोड़ते चले आओ और वहाँ पे जाके ना बने, क्योंकि अगर प्रैक्टिस नहीं होती ना तो हम क्वेश्चन नहीं बना पाते वहाँ पर भी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं परीक्षा को लेकर आयोग की कितनी तैयारी है। तो परीक्षा को लेकर प्यारे बच्चों आयोग पूरी तरीके से, क्योंकि आयोग को कुछ भी नहीं करना ना, आपके फॉर्म भरवाने हैं, फॉर्म पहले भर चुके हैं 2018 में, ठीक है, कुछ भी नहीं करना, बस उसको एडमिट कार्ड ही तो देने हैं। बताओ कुछ करना है आयोग को? कुछ भी नहीं करना, केवल एडमिट कार्ड देने हैं। आपके एडमिट कार्ड ये हैं, एग्जाम इस तारीख से है, ठीक है। तो अभी आयोग थोड़ा सा बिजी किस चीज़ में है, क्योंकि आपको पता है पैट में सैंतीस लाख के आसपास, सैंतीस लाख के आसपास, सैंतीस लाख, ठीक है, पेन भी नहीं चलता कभी कभी, सैंतीस लाख को देखकर तो पेन भी नहीं चल रहा। अब तुम देख लो बेरोजगारी कितनी है, ठीक है, पेन भी मना कर रहा है चलने से। सैंतीस लाख में अभी बिजी है आयोग, क्योंकि बहुत ज़्यादा फॉर्म होता है सैंतीस लाख, सैंतीस लाख बच्चों के मतलब कैसे कैसे बैठाना है, कहाँ सेंटर बनाने हैं, इसमें बिजी है। और आपको पता है इसकी परीक्षा जो होगी कब होने वाली है, अक्टूबर में इसकी परीक्षा होने वाली है, ठीक है। हट गई थी तो हट के कहाँ पहुंची, अक्टूबर में हम पैट का एग्जाम कराने को ये बोल रहे हैं। अब अक्टूबर तक ये इसका एग्जाम कराएंगे तो मुझे नहीं लगता ये वीडियो का एग्जाम अक्टूबर तक करा लें, किसी भी हाल में मुझे नहीं लगता है, ठीक है। अक्टूबर से पहले तो बहुत एक परसेंट चांस आप मान सकते हो, अक्टूबर से पहले तो मुझे बिल्कुल लगता नहीं कि एग्जाम करा लेंगे। तो अभी एग्जाम आपका नवंबर, नवंबर या दिसंबर में जा सकता है, ठीक है। दिसंबर तक तो हो ही जाएगा, वरना आप नवंबर मान के चल सकते हैं, पहले सप्ताह ही मान लो नवंबर का, ठीक है। इस तरीके से तैयारी करो कि नवंबर के पहले सप्ताह तक हमारा एग्जाम हो जाएगा। क्लियर है? क्योंकि ऐसा चांस आपको फिर मुझे नहीं लगता कभी मिलने वाला है जिसमें पैट भी नहीं है। और आगे से आप देखोगे ये दो, दो हज़ार वैकेंसी आएंगी तो उसमें पैट की कट ऑफ कितनी जाने वाली है और आपसे पैट ही क्लियर नहीं हो पाता, तो आपको पता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं रीजनिंग कैसे तैयार करें। तो रीजनिंग का मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ठीक है। रीजनिंग तो रीजनिंग आपको इतनी आनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि आपने पिछले पेपर देखा सर डिसीजन मेकिंग के कथने, पूर्व धारणा के कथने, अवधारणा के क्वेश्चन आते हैं, तो हाँ तैयार करो, मैं उन्हें मना नहीं कर रहा, बट पहले अपनी बेसिक रीजनिंग कंप्लीट करो। जो क्वेश्चन होते हैं हर चैप्टर को बहुत अच्छे से कंप्लीट करो, ठीक है। उसके लिए एक टाइम अलग निकाल लो कि मुझे इस टाइम में डिसीजन मेकिंग के, कभी आप ऐसा मत करना कि पता चले डिसीजन मेकिंग का एक क्वेश्चन भी नहीं पूछा गया, जैसे फॉरेस्ट गार्ड में हुआ है, एक भी क्वेश्चन अवधारणा का नहीं पूछा गया, ठीक है। तो ऐसा ना हो कभी आप पढ़ के गए डिसीजन मेकिंग और क्वेश्चन उसने वहीं घुमा दिए उन्हें और चैप्टरों में, और वो आपने ठीक से तैयार नहीं करे, डाइस आपने ठीक से तैयार नहीं करा और डाइस में उसने घुमा दिया, ठीक है। तो सब चैप्टर को बहुत अच्छे से आपको तैयार करना है।
अब रीजनिंग की जिस बच्चे ने मेरी वीडियो नहीं देखी है तो मैं आपको बताना चाहूँगा 177 वीडियो रीजनिंग की आपको एक प्लेलिस्ट मेरी बनी हुई है। जिस बच्चों को रीजनिंग से डर लगता है, विश्वास रखिए आप 177 वीडियो एग्जाम तक तो पूरी देख लीजिए। वादा करता हूँ आपसे, अभी मैंने ये डिसीजन मेकिंग वाले क्वेश्चन नहीं कराए हैं, वरना उनको छोड़कर अगर एक भी क्वेश्चन आपका छूट जाए तो मुझसे आकर कह देना कि सर हम आपसे पढ़े थे, हमारे इतने क्वेश्चन छूट गए, बट आपने वीडियो को अच्छे से देखा हो और अच्छे से समझा हो और अच्छे से नोट्स तैयार किए हो, ठीक है। और ये डिसीजन मेकिंग का पोर्शन मैं आपको जल्द लेकर आने वाला हूँ, कुछ ही टाइम में एक ही एक एक वीडियो में कंप्लीट कर दूंगा। क्लियर? इसकी कोई डाउट तो नहीं किसी बच्चे को भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। बस इतनी वीडियो देख लीजिए, आपका काम रीजनिंग की टेंशन खत्म हो जाएगी। और हिंदी, हिंदी में आपको पता है मैं हिंदी आपको करा रहा हूँ, ठीक है। हिंदी अभी मैंने कुछ दिन के लिए रोक दी थी, तो 14 वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। तो 14 वीडियो को अच्छे से देखिए और फिर आप प्रीवियस ईयर पेपर लगा कर देखना है। इसके वर्णमाला का एक सिंगल क्वेश्चन भी आपका गलत नहीं होगा, मतलब जितने चैप्टर मैंने करा दिए 14 वीडियो में, जितना मैंने आपको करा दिया वहाँ से एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। अगर वहाँ से क्वेश्चन आया है उपसर्ग प्रत्यय से तो उसके अंदर से ही आएगा, और वर्णमाला से क्वेश्चन आया तो जितना मैंने करा दिया उसके अंदर से ही आएगा। ये मैं आपसे वादा करता हूँ। पचास बटे पचास की तैयारी करेंगे, ये मैं आपसे बात करके चलूंगा यूपी पुलिस और इसके लिए, ठीक है। क्लियर? तो आपको इसकी टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी। अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो बताइए, मैंने अभी क्योंकि रोक दी थी, अभी पुलिस की भर्ती नहीं आ रही थी तो मैंने भी सोचा थोड़ा सा बिजी था वैसे भी, तो इसलिए आप रेगुलर करने वाला हूँ मैं हिंदी की कुछ ही दिन में वीडियो भी, ठीक है। तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। रीजनिंग आपको कैसे पढ़नी है वो मैं सब कुछ आपको बता चुका हूँ। अब बात कर लेते हैं इसकी कट ऑफ पर, ठीक है। कट ऑफ कितनी रहने वाली है प्यारे बच्चों, जैसे कि आपको पता है कट ऑफ पिछली बार की अगर मैं कट ऑफ की बात करूं, जनरल की, जनरल की, एस ओबीसी की, एससी की और एसटी की, ठीक है। मेल की बात कर रहा हूँ, ये मैं मेल की, मेल मतलब जानते हो ना पुरुष, ठीक है। जनरल की कितनी गई थी, 211 नंबर, ठीक है। 211 कितने में से, 300 में से। आपको पता है 150 क्वेश्चन आते हैं, एक क्वेश्चन 2 नंबर का होता है तो कितने नंबर है, 300 नंबर। ओबीसी की गई थी 205, आप देख सकते हैं इतना अंतर नहीं था जनरल ओबीसी में। एससी की कितनी गई थी, एससी गई थी प्यारे बच्चों 185, ठीक है। और एसटी की गई थी 168.24, ठीक है, इतनी आपकी कट ऑफ थी। क्लियर है। जनरल की इतनी 211, 300 नंबर में से, ओबीसी की 205, एससी की 185, एसटी की 168.24। क्लियर है। इतनी कट ऑफ थी। अभी कैसे कैसे थी सब कुछ आपको बताने वाला हूँ और आप कैसे इस कट ऑफ को पार कर सकते हैं सब पे चर्चा करेंगे। अब फीमेल की एक ही कट ऑफ थी सभी की, वो चाहे वो जनरल हो, ओबीसी हो, एससी एसटी हो, ठीक है। कितनी थी? 198 मार्क्स। कितनी? जिसके 300 में से 198 मार्क्स थे, वो किसी भी कैटेगरी से बच्ची थी, सेलेक्ट थी। क्लियर। इतनी कट ऑफ हम देख चुके हैं। अब हम बात कर लेते हैं, जैसे कि आपको पता है, अब कट ऑफ की बात करेंगे, अब 2022 में क्या रह सकती है, ठीक है। UPsssc vdo की कट ऑफ 2022 में क्या रह सकती है, इसमें हम बात कर लेते हैं। तो इसमें पहले ही बात आपको पता है, रीजनिंग, हिंदी और जीके, ठीक है, जीके जीएस, ठीक है। साइंस के भी क्वेश्चन इसमें आ जाते हैं, दो चार आपको देखने को मिलने वाले हैं। रीजनिंग में आपको जो स्कोर करना है, अगर पहले की तरह पेपर आया, जो पहले पेपर आया था, तो उसके अकॉर्डिंग तो मैं मान के चलता हूँ एक एवरेज बच्चा अगर ठीक पढ़ता है तो पैंतीस प्लस पैंतीस के आसपास तो करना चाहिए, ठीक है। इतने तो आप नॉर्मली क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है। अब हिंदी में कोशिश करनी है आपको, ठीक है, कोशिश करनी है अगर पहले की तरह भी हिंदी आ जाए, क्योंकि पहला भी करके देखना आप 45 आसानी से कर दोगे, 45 आप कर रहे होगे उसमें, अगर आपने हिंदी अच्छे से तैयार की है। अगर नहीं कर पा रहे तो आपकी तैयारी कम है, इससे क्लियर है, तो तैयारी आपको करनी पड़ेगी, ठीक है। तो कितने हो जाते हैं ये 45 और 35 कितने हो जाते हैं, 80 हो गए, ठीक है। क्वेश्चन हुए हैं 80, एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का होता है, ठीक है। अब जी के जी एस में आपको कोशिश करनी पड़ेगी ज़्यादा से ज़्यादा नंबर खींचने की, ठीक है, क्योंकि जी के जी एस जिसकी अच्छी होगी वो बहुत आसानी से सिलेक्शन ले जाता है, क्योंकि जी के बहुत ही कम बच्चे कर पाते हैं, ठीक है। तो कोशिश आपको कितनी रखनी है, 25 से 30 क्वेश्चन तो नॉर्मल आपके होने चाहिए, 25 से 30 क्वेश्चन तो आपको करना चाहिए, ठीक है। तो आप कितने लगा रहे हो इसमें, 80 और 20 100, मतलब 105, 105 और 110 के बीच अगर आपके नंबर रहते हैं, नहीं सॉरी नंबर नहीं क्वेश्चन, ठीक है, 105 से 110 के बीच अगर आपके क्वेश्चन रहते हैं तो जहां तक मुझे लगता है आप एक सेफ जोन में हो, ठीक है। अगर ज़्यादा इजी पेपर नहीं आता तो, ठीक है, वरना अगर इतनी इजी रीजनिंग रख दी जैसे UPSSSC forest guard की रखी थी, तो बच्चे ऐसे में 50 में से कोई 45 करेगा, वरना 40 से नीचे तो कोई नहीं जाएगा, 42 43 45 कोई पूरे भी कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ तक मुझे लगता है एक सेफ स्कोर है, ठीक है। कितना, 105 से 110 क्वेश्चन अगर नंबर पूछेंगे आप मुझसे तो 210 से दो सौ बीस के आसपास। अब आप कहेंगे सर इतनी कट ऑफ तो पहले भी नहीं थी, इतनी कट ऑफ तो पहले भी नहीं थी। प्यारे बच्चों बिल्कुल मैं कह रहा हूँ इससे ज़्यादा तो जाएगी नहीं, आप इतना टारगेट करके चलें। अगर कम टारगेट करेंगे ना तो आपको पता और नीचे आ जाएंगे आप, ठीक है। तो इतना टारगेट आपको होना चाहिए दो सौ दस से दो सौ बीस के मुझे करने ही है, चाहे कट ऑफ एक सौ अस्सी रह जाए, ठीक है, बट आपको कोशिश करनी है दो सौ दस से दो सौ बीस के बीच। अगर आप कोई भी टेस्ट लगा रहे हो तो कोशिश करो, अगर नहीं हो रहे तो इतने कैसे करूं, किस सब्जेक्ट मेरा कमज़ोर रह रहा है इसमें कैसे मेहनत करूं, ठीक है। क्योंकि आपको ये भी पता है पहले उन्नीस सौ तिरपन वैकेंसी थी और सत्तर परसेंट धांधली, मतलब तेरह सौ के आसपास, तेरह सौ चौदह सौ के आसपास इसमें धांधली से भरी गई थी। मतलब कितनी वैकेंसी, छः सौ के आसपास वैकेंसी इसमें जो मेहनत करने वाले बच्चे वही सेलेक्ट हुए थे इसके अकॉर्डिंग तो, ठीक है। तभी कट ऑफ इतनी थी दो सौ ग्यारह जनरल की, तो अब तो और कम रहनी चाहिए। हाँ मैं मानता हूँ आपकी बात, कम रहनी चाहिए, बट टारगेट मैं आपको बता रहा हूँ ना, क्योंकि हमें एक सेफ जोन में रहना चाहिए हमें हमेशा, ठीक है। हमें एक दुविधा में नहीं रहना चाहिए यार सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, इतने नंबर हैं, ठीक है। तो आप बिल्कुल सेफ जोन को लेकर चलेंगे, क्लियर है। क्योंकि अब बच्चे पढ़ रहे हैं, सबको ये पता है यार बहुत टाइम की भर्ती हो गई, इतने बच्चे तो हैं ही, ठीक है। और आपको ये भी पता है कि आपने देखा होगा अपने आसपास से जितने बच्चे आपने देखे होंगे दस जो उस टाइम तैयारी करने वाले, अच्छी तैयारी करने वाले थे, तो वो किसी कंपनी में काम करने लगे, क्योंकि चार साल तक कौन वेट करता रहेगा भर्ती का, बताओ, कोई इतना घर, हर किसी को पैसे की ज़रूरत है, ठीक है। तो कंपटीशन बहुत कम है इसमें, बट मैं मान के चलता हूँ बहुत कम भी कट ऑफ रह सकती है, एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे के आसपास रह सकती है, बट आपको दो सौ दस से दो सौ बीस के आसपास टारगेट लेके चलना है कि इससे नीचे तो मुझे किसी कीमत पर आना नहीं है। किसी मॉक टेस्ट में लगा रहे हो तो नीचे आ रहे हो तो सोचो मेरा सिलेक्शन होगा नहीं, कैसे बढ़ाऊं नंबर, ठीक है। ये टारगेट आपको लेकर चलना है, ठीक है। तो बस इतना ही मुझे बताना था। अगर वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएंगे। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जो भी आपकी क्वेरी है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं।